आप सभी प्रिय दर्शकों का स्वागत है। लेके आए हैं बॉयलर बिजनेस का एक मोनोपोली स्टॉक। एक ही कंपनी है जो इस बिजनेस में लगी हुई है और नीचे दक्षिण भारत की कंपनी है, फुल मोनोपोली सेगमेंट है उनका, कॉन्ट्रैक्ट भी साइन कर लिया है सेल के साथ में। आइए चलकर विश्लेषण करते हैं और बात करेंगे। देखिए, इनको स्टील की बहुत ज्यादा जरूरत होती है और सेल के साथ में इन्होंने बहुत लंबा लॉन्ग टर्म का लोअर कॉस्ट पर कॉन्ट्रैक्ट साइन किया हुआ है, जिसके चलते हुए इनका मार्जिन बहुत अच्छा रहेगा, चाहे स्टील के प्राइस बढ़ते भी जाएं। हम बात करें bgr Energy की, और ये नीचे दक्षिण भारत चेन्नई की कंपनी है, जिसमें इन्होंने अपना बॉयलर्स एंड अदर सेगमेंट में काफी महारत हासिल की हुई है। इनके पास में पावर सेक्टर में काम करते हैं, कूलर्स बनाते हैं। इनफैक्ट इनके पास वर्ल्ड का लार्जेस्ट थर्मल कूलर है। ट्रांसमिशन एंड डिस्ट्रीब्यूशन में काम करते हैं और वाटर ट्रीटमेंट के लिए भी ये बहुत अच्छी तरह से इक्विपमेंट प्रोवाइड करते हैं। जैसा हमने बताया, एयर फिन कूलर्स और साथ साथ में ऑयल एंड गैस के रिफाइनमेंट सेगमेंट में भी कैपिटल गुड्स की प्रोडक्ट प्रोवाइड करते हैं। जैसा बताया था, tallest cooling tower in the world, ये यहां पर नेचुरल ड्राफ्ट बनाया है जो कि कंस्ट्रक्शन किया गया था इन्होंने राजस्थान में, और इसकी जो हाइट स्ट्रक्चर है 202 मीटर की है, मैक्सिमम डायमीटर 150 है, जो इसको हाइपरबोलिक शेल की तरह से बनाया गया है। तो उसके हिसाब से बहुत अच्छी है और ये 170 किलोमीटर पर आवर की विंड को स्टैंड कर सकता है। देखिए, अगर कस्टमर की बात की जाए तो बड़े-बड़े नाम सुन लीजिए आप, एनटीपीसी का चाहे नाम लीजिए, चाहे भेल के नाम लीजिए, चाहे पावर ग्रिड का नाम लीजिए, सारे के सारे, और स्टेट गवर्नमेंट्स के भी इनके पास में काफी बड़े प्रोजेक्ट चलते हैं। तो उस हिसाब से काफी बढ़िया कंपनी है और जैसा हमने बताया मोनोपोली बिजनेस है। पावर सेगमेंट से इनके करीब करीब बोलेंगे तो 80% के आसपास रेवेन्यू आता है। दो, दो हजार पिचानवे करोड़ का रेवेन्यू इनका यहां पर आया था, टोटल रेवेन्यू का ऑलमोस्ट मोर देन 3/4 का रेवेन्यू। तो पावर सेगमेंट में इनके बहुत बड़े बिजनेस चल रहे हैं इस तरह से देखा जाए। मार्केट कैप की दृष्टि से 619 करोड़ की कंपनी है, डेली वॉल्यूम करीब 6 लाख के आसपास है इसका, और आगे लॉन्ग टर्म में ये बहुत बढ़िया ग्रोथ स्टोरी बनेगी। अगर हम बात करें इनके, ये supply critical, uh, boilers to NTPC, NTPC के साथ में 660 मेगावाट का क्रिटिकल बॉयलर उन्होंने साइन किया है, जो कि महाराष्ट्र में स्थापित है। और Hitachi के साथ में इन्होंने अपने इक्विपमेंट्स को सप्लाई करने के लिए टेक्नोलॉजी पार्टनरशिप की है, जो इनको आगे बड़े लेवल पर लेके जाएगा। इस कारण से स्टॉक में काफी तेजी आई हुई है। कोविड के चलते हुए इंडस्ट्रियल एक्सपेंशन थोड़ा कम हो रहा था, बट एक स्टडी की गई है जिसके अकॉर्डिंगली पावर बॉयलर्स का काफी तगड़ा ग्रोथ रहेगा आगे आने वाले समय में, और ये रिक्वायरमेंट है इनकी स्टील की, जो इन्होंने सेल के साथ में एक मल्टी ईयर कॉन्ट्रैक्ट साइन किया हुआ है, जिसकी वजह से इनका प्रॉफिट मार्जिन बहुत अच्छा रहेगा। देखिए 2020 और 2021 में जैसे बताया इंडस्ट्री में स्लो डाउन था, वो कम हो गया था, तो बेस इनका बहुत नीचे आ चुका है। 1100 करोड़ का रेवेन्यू था पिछले बार और करीब करीब 400 करोड़ का लॉस था, बट अभी ऑलरेडी इस दो क्वार्टर के अंदर इनका प्रॉफिट वापस आ गया है, तो ये बहुत अच्छी बात है। Promoter के पास 75% की होल्डिंग है, पब्लिक के पास 24% की होल्डिंग है, तो यहां पर आप अपनी होल्डिंग बना के रखिए, Promoter ने काफी स्ट्रॉन्ग होल्ड बना के रखा है। अगर हम केयर रेटिंग की बात करें तो लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म के लिए 8000 करोड़ का इनका लोन है, जिसको इन्होंने B B plus stable rating दी हुई है और ये इनके लिए अच्छी रहेगी क्योंकि जब इनको लोन की जरूरत पड़ेगी तो यहां से इनको फैसिलिटी से लोन मिल सकता है। इक्विटी की बात करें तो 7 बिलियन के आसपास अप्रॉक्सीमेट इनकी इक्विटी है, डेप्ट थोड़ा ज्यादा है 19 बिलियन के आसपास, जिसको ये आगे फर्दर कम करने की कोशिश करेंगे। और रेवेन्यू की बात की जाए तो रेवेन्यू 11 बिलियन के आसपास है, जिसमें अभी पॉजिटिव कैश फ्लो नहीं है, यहां पर अर्निंग थोड़ी नेगेटिव है, जो आगे चलकर बहुत जल्द पॉजिटिव होने वाली है अगले फाइनेंशियल ईयर में। कोल पावर बेस्ड प्लांट की अगर हम बात करें तो COP 26 में भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने ये समर्थन व्यक्त किया था कि नेट जीरो कार्बन एमिशन करेंगे बाय 2070, और उसके लिए यूनियन पावर मिनिस्टर ने रिकमेंडेशन की है एनईपी को, जिसमें ग्रीन एनर्जी कैपेसिटी को हायर डिमांड रहेगी और स्पेशली जो एक कूलेंट बनाते हैं वो बहुत अच्छी तरह से इनकी ग्रोथ के काम करेगी। 2030 तक यहां पर बात करनी है। अगर तीन बात करें तो इन एफिशिएंट प्लान को क्लोज किया जाएगा 2023 तक और coal based non fossil plant को बंद किया जाएगा और जो 53% कैपेसिटी इनकी बाकी रह गई है उसको यूटिलाइजेशन अच्छी तरह से करने की बात कर रहे हैं। तो ये इस हिसाब से देखा जाए तो ये हाइड्रो टेक्नोलॉजी कंपनी जो आगे चलकर बीजीआर के साथ इन्होंने साइन किया है, ये लॉन्ग टर्म में इन्होंने डबलिन की कंपनी है आयरलैंड में, उनके साथ में इन्होंने fossil fuel green power PLC के साथ इन्होंने काम किया और नैस्डैक में भी लिस्टिंग है, लिस्टिंग है। तो उस हिसाब से इनका इंटरनेशनल इंपैक्ट भी बढ़ता जा रहा है। Please consult financial adviser. अब जरा भाव चलने से पहले अगर हम आज इसका भाव देखें तो 94 के आसपास है। दोस्तों हमने इसको अपने चैनल पर रिकमेंड किया था जब इसका भाव 30 के आसपास चल रहा था। आप हमारे चैनल से अगर अभी जल्दी जुड़े हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि आपको ये लेटेस्ट अपडेट मिलते रहे। 3 गुना रिटर्न जो हमारा था वो इसका 3 साल का रिटर्न हमारा ऑलरेडी पहुंच चुका है इसका। यहां पर टोटल क्वांटिटी ट्रेडेड 8 लाख के आसपास है और करीब 66% की डिलीवरी है। देखिए पिछले 2-3 दिनों से काफी अच्छा मोमेंट हमारा है 70 से, क्योंकि क्वार्टर 3 का रिजल्ट बहुत पॉजिटिव उम्मीद की जा रही है यहां पर आने की। हमने पेड मेंबरशिप शुरू किया है, आप चाहें तो जुड़ सकते हैं। इसमें स्पेसिफिकली हफ्ते में एक वीडियो जो बाय करना है या सेल करना है वो रिकमेंडेशन आती है और आपके क्वेश्चन आंसर किए जाते हैं। बुलिंजर बैंड के बेसिस पर बैंड से बाहर निकल गया है, बैंड विड्थ 53 के आसपास हो गई है अभी यहाँ पर। Super trend buy signal generate किया हुआ है, आरएसआई का लेवल 80 हो गया है, तो फ्रेश एंट्री शायद आपको एज अ रिटेल निवेशक हम यहाँ पर रिकमेंड नहीं करेंगे। अगर करना भी है तो बहुत कम क्वांटिटी खरीदेगा। मैकडी और एलिगेटर इंडिकेटर ने इसको बाय सिग्नल जनरेट करके रखा हुआ है। आज भी ऑलमोस्ट फुल टाइम ये ग्रोथ की स्टोरी बना रहा था। जय हिंद, जय भारत, बाय गाइस।